बहुत स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूँ काजोल नारायण। साल 2017 जब यूपी में योगी राज आया और उत्तर प्रदेश की कायापलट होने लगी, मंचलों की खैर नहीं, पलायन नहीं होगा, यूपी का विकास होगा। योगी सरकार का मॉडल यही था कि उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाना है। तो काम शुरू हो गया, वांछित अपराधियों की धरपकड़ शुरू हो गई, गैंगस्टर को पकड़ना, एनकाउंटर शुरू हुआ, अपराधियों पर रासुका लगाना, यूपी में एक बड़ी फिल्म सिटी बनाना और तमाम धार्मिक स्थलों का सुंदरीकरण, सबका साथ सबका विकास। और 2019 आते आते यूपी की आबो हवा में काफी बदलाव भी देखने को मिला। साल 2020 कोरोना काल में भी यूपी सरकार की जमकर तारीफ WHO ने की, लेकिन साल 2021 में आखिर ऐसा क्या हो गया कि अभी जो यूपी में राजनीतिक हवा चल रही है वो योगी आदित्यनाथ के खिलाफ है। क्या योगी की कुर्सी जाने वाली है? ये तो राजनीति की बात हो गई, लेकिन बीते कई दिनों से दिल्ली से कुछ किलोमीटर की दूरी पर एक बड़ा कांड हुआ, वो था शराब कांड। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, हर साल होता है। कुछ दिन तो आबकारी विभाग, आला अधिकारी ऐसे जुट जाते हैं मानो जैसे इस बार तो पूरी तरह से शराब माफिया को खत्म कर देंगे, लेकिन होता क्या है वो तो आप सब जानते हैं। यहां मैं बात कर रही हूं अलीगढ़ शराब कांड की, जिसके मुख्य आरोपी और 1 लाख के इनामी ऋषि शर्मा को अलीगढ़ पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले पुलिस ने 50,000 के इनामी विपिन यादव को भी गिरफ्तार किया था। पुलिस के मुताबिक इस मामले में अब तक 40 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इस कांड में अब तक 108 लोगों की मौत हो गई है। यह आंकड़ा बहुत बड़ा है, लेकिन किसी को क्या फर्क पड़ता है? मुआवजे की बात कहकर यहाँ तो मामला रफा दफा कर दिया जाता है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कलानिधि नैथानी ने बताया कि शर्मा को अलीगढ़ बुलंदशहर की सीमा पर गिरफ्तार किया गया। वो 9 दिन तक अपने ठिकाने पर छिपे रहने के बाद दूसरे स्थान पर भागने की फिराक में था। नैथानी ने बताया कि शनिवार रात पुलिस को यह सूचना मिली कि ऋषि अपनी गाड़ी से रविवार को बुलंदशहर जाएगा। सूचना के आधार पर पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर उसकी गाड़ी से भारी मात्रा में जहरीली शराब बरामद की है।
जनपद अलीगढ़ में शराब से हुई घटना के संबंध में यह अवगत करा दें कि एक बड़ी सफलता अलीगढ़ पुलिस को मिली है, जिसमें एक लाख के इनामी अपराधी ऋषि शर्मा को पुलिस द्वारा बुलंदशहर बॉर्डर के समीप से गिरफ्तार कर लिया गया है। यह भी विदित हो कि इसमें पचास हजार के इनामी विपिन यादव को पूर्व में गिरफ्तार किया जा चुका है। इसके अलावा ऋषि शर्मा के भाई मुनीष शर्मा जो पच्चीस हज़ार का इनामिया था उसको, एवं अनिल चौधरी का साला जो नीरज चौधरी था जो भी पच्चीस हज़ार का इनामी था उसको भी पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जा चुका है। अनिल चौधरी, विपिन यादव, मुनीष शर्मा और नीरज चौधरी, इसके अलावा विपिन यादव, और शिव कुमार, इनके साथ ऋषि शर्मा की जो अब गिरफ्तारी हुई है, इससे हमारी समस्त जो प्रमुख गिरफ्तारियां हैं अब तक वो लगभग पूर्ण हो चुकी हैं। यह भी बता दें कि अब तक सत्रह मुकदमे इन सभी जो घटनाएं यहाँ पर हुई हैं, सत्रह मुकदमे दर्ज हुए हैं, जिसमें इकसठ अपराधियों को पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जा चुका है।
आरोपी पर इनाम बढ़ाने की ट्रिक क्या है? वैसे पुलिस जहरीली शराब से मौतों के मामले में अब तक इकसठ लोगों की गिरफ्तारी कर चुकी है। अलीगढ़ के विभिन्न इलाकों में जहरीली शराब से 35 लोगों की मौत के मामले में तेरह अलग-अलग मुकदमों में आरोपी शर्मा पर घोषित पिछहत्तर हजार रुपए के इनाम को शनिवार को ही बढ़ाकर एक लाख रुपए किया गया था और रविवार को धर दबोचा गया। पुलिस कितनी सक्रिय थी? पुलिस ने पांच दिनों के दौरान उसके परिवार के पांच सदस्यों, उसकी पत्नी, बेटे, दो भाइयों और एक भतीजे को गिरफ्तार किया। पुलिस ऋषि की गिरफ्तारी के लिए आसपास के छह राज्यों में भी सक्रिय थी। इन राज्यों में उसका नेटवर्क बताया जाता है। अब कुछ रिपोर्ट्स कहती है एक सौ आठ लोगों की मौत हुई, लेकिन पुलिस की रिपोर्ट कुछ और ही बयां करती है। अलीगढ़ के टप्पल और आकराबाद थाना क्षेत्र में गत अट्ठाईस मई से शुरू हुआ जहरीली शराब पीने से मौत का सिलसिला कई दिनों तक जारी रहा। प्रशासन के मुताबिक इस घटना में अब तक कम से कम पैंतीस लोगों की मौत हुई है। हालांकि संदिग्ध रूप से जहरीली शराब पीने के कारण मरे लोगों की संख्या एक सौ आठ बताई जा रही है। अंठानवे लोगों को अब तक पोस्टमार्टम कराया जा चुका है। प्रशासन का मानना है कि पैंतीस के अतिरिक्त जिन लोगों का भी पोस्टमार्टम हुआ है, उनकी वीसा रिपोर्ट आने के बाद ही माना जाएगा कि उनकी मृत्यु जहरीली शराब पीने से हुई है। लेकिन सवाल यह है कि जब गांव वाले कह रहे हैं कि शराब पीने के बाद ही लोगों की मौत हुई, तो फिर मामले को उलझाया क्यों जा रहा है? उधर अलीगढ़ के भाजपा सांसद सतीश गौतम ने जहरीली शराब कांड में हुई मौतों की संख्या पैंतीस बताई। सांसद सतीश गौतम ने कहा कि इनमें लोधा ब्लॉक, टप्पल ब्लॉक और जवा ब्लॉक, ये तीन क्षेत्र हमारे प्रभावित हैं। तीनों क्षेत्र में मेरा तीन दिन से रोज दौरा हो रहा है, लेकिन ये महज खानापूर्ति क्यों?
देखिए, कुछ शराब माफियाओं के द्वारा जहरीली शराब बनाकर वो थाना जमा, लोधा, खैर, टप्पल इन क्षेत्रों में सप्लाई की गई ठेकों पर और रात्रि में वो शराब जहाँ तक है बांटी गई है बिक्री के लिए, जो रात को ठेका बंद हो जाता है बाद में अलग से सप्लाई करते, उसको जिस जिस लोगों ने सेवन किया उसकी मोस्टली मृत्यु हुई। अभी तक जो घटना के अनुसार जो मुझे सूचना मिली है, सरकारी आंकड़ा के अनुसार तीस पैंतीस लोगों की मृत्यु हुई है। बाद बाकी उपचार कर रहे हैं, मैं मलखान सिंह हॉस्पिटल में अभी देख कर आया हूँ। हमारा अंडला के हैं, कुछ भांडोली के हैं, कोकोरला के हैं, शादीपुर के हैं, छेरत के हैं, इधर जैतपुरा के हैं, पलसेड़ा के, जितने लोग हैं देहात में, मैं और स्वयं मेरे विधायक मेरे साथ थे, भ्रमण करके आए हैं।
अब मुख्य आरोपी तो गिरफ्तार हो गया है और जो कि बीजेपी का नेता बताया जा रहा है। खैर, अब देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या कार्रवाई होती है या इस मामले में आरोपी का मुंह बंद कर मामले को रफा दफा कर दिया जाता है। मुंह बंद करने का मतलब तो आप बखूबी जानते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News World India.